तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, जैनेसिस रिजर्वायर खुलने वाला थी, और इसमें अब याओ याओ भी इनफॉल्प थी, आगे पढ़ने से पहले एक बात, क्यूंकि मैंने नया मुबाइल लिया है, तो इसमें वो ओडियो जैक नहीं है, सी टाइप वाला है, तो डारेक्ट रेकॉर्ड कर रहों, तो वो इसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, और अगर जैक ले लिया, तो फिर शाम में भी हम मिल सकते हैं, डेली नहीं पर कभी कभी तो मिलेंगे, खेर आगे बढ़ते हैं, इधर ली किंग चान और येगे के जाने के बा और वही अपना प्रेंस इवान ये समाई के साथ 70 बीष्ट के स्पिरिट को कंडेंस कर चुका था, दीरे दीरे ये बढ़ते बढ़ते 78 तक पहुँच चुका था, वो भी एक परफेक्ट फ्यूजन था, और इसका में गोल वही था 99 बीष्ट, सारी 90 बीष्ट को फ्यूज क युवान दुबारा से परपल केप वेलिंग में वापस लोड और याओ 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 भी भी स्टडी कर रही था, यह से डिस्टर्ब नहीं करना चाता था, पर याओ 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 खुद बोलती, किस वर्ट पीक से ज़्यादा डरने की जुरत याओ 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 पर इतना समय के लिए ट्रैप किया जा सकता है जितना में हम इने हरा दे है और यावयो इसे इशारा करते है कि तुमारे बॉड़ी में जो ड्रैगन की है उसकी तरफ एक्वेटिक बीष्ट अट्रेक्ट होते है उनको तुम यूज कर सकते हो इन लोगों बे मदलब वो बीष्ट ही इने हरा देंगे एक बार ट्रैप करने के बाद और यावयो पूरा प्लैन इसे समझा देती है कि तुम बीष्ट वगरा को इस बाउंडरी के अंदर लेके जाओगे जहां पे आएगा असली मजा और इन बीष्ट से फाइट करने में स्वार्ट बीक वाले वैसे भी अपनी इनर्जी वेश्ट करतेंगे युवान को अब समझ में आता है कि यावयो कितनी खतरनाक लेवल की जीनियस है अब यावयो ये चीज ये बोलती है पर इसे स्टेट अप करना थोड़ा कठीन है मुझे हेल्प की जुरत पड़े ही युवान तुरन दिपलता है क्या मैं नहीं कर सकता हूँ अब यावयो बताती है जिसका पिरिट जो हो वो एडवान्स कॉर्पोरियल स्टेज पे हो वो ज़्यादा सही हो मेरे सबसे येगे ज़्यादा अच्छा है अब युवान को आता है गुस्त सा और यह कहता नहीं नहीं वो तो अमारे सेंट जैनेसिस पीक का है भी ने यावयो दीख रहे थी और इसके मजहे ले रहे थी और युवान इससे कहता है टेंशन मतलो मैं काफी मैनत करूँगा और एडवान्स कॉर्पोरियल स्टेज पे पहुच चाऊँगा यावयो फिर से स्माइल करती है और कहती है फिर मैनत करो ने तो फिर मुझे येगी की मदद लेनी पड़ेगी और ये से बताती है कि वो जो इसने इससे जार दिया था स्पिरिट रिफाइनिंग सा लाईब उसमें जो भी कुछ प्राब्लम से ये उन्हें लगबक रिजॉल्ब कर चुकूँ पर यावयो बोलती है फिर भी उसमें एक प्राब्लम है बाउंडरी की पात अभी ये कर रहे थे क्योंकि कुछ और डिसाइपल्स हैं जो की अलफा इड़्ट लेर में और उन्हें ट्रैप करना थोड़ा कठी नोग और यावयो बताती है जैसे कि तुम्हें बाई लीचे को तमाल नाई पड़ेगा बाकी दूख उत्तों मैं और टुन्टुन देख लेंगे और तुम अगर ऐसा नहीं कर पाए तो जिनको भी हमने ट्रैप किया है उन्हें बाई लीचे छोड़ा ही थेगा युवान भी समय थोड़ा एकदम एरुगेंटली बोलता है मतलब अंदर के confidence से कि अगर बाई लीचे वो मुझे हरा दिया तो मैं चीफ डिसाइपल का पोजीशन ही छोड़ दूँगा युवान जानता था जिस दिन जेनेसिस रिजर्ब वायर खुलेगा उस दिन कांग जुवान सेक्ट में एक अलग ही तहलका होने वाल है क्योंकि याओ याओ आप सीरियस है समय गुजरनी लगता है और 15 दिन और निकन चुके थे और युवान ने अब तक 89 पिरिट को कंडेंस कर लिया था और आखरी बीश्ट के बारी थे उसके बाद ये जो सीर्ड का इनिश्टेल स्टेज होता है उसमें एंटर कर जाये इधर युवान में आखरी बीश्ट को भी यानि उसके स्परिट को मर्ज कर रहा था और ओल्ड जुवान देख रहे थे और हैरांद ये पंदा गज़ा भी है इधर ये युवान को ये आखरी बीश्ट को मर्ज करने में अच्छा खासा प्रेशर लगाना पड़ता है इसकी नस से साफ देखी जा सकती थे क्योंकि ये वाला जो पिश्ट था ये काफी ज़्यादा रेजिस्ट कर रहा थे पर युवान रिफाइन नहीं कर पारा थे तब ही पीचे से ओल्ड जुवान की अबाज आती कि अपना ब्लड यूज करो और इसे रिफाइन करो युवान तुरं थी इसमें अपना इसेंस ब्लड मिलाता है और ये जो वाइलिंट रूल था औरा थी ये दिर दिरे शान्त होने लगती और जैसे से मिक्स करता है एक वर्चुवल टाइप और यानि धून्द टाइप इसके बौडी में एंटर करती और ये एक अलग औरा फील करता है इसका जो सीड था वो कम्प्लीट हो जोगा था और ओल्ड जुवान इसे बताते जब तुम नाइन कोर बीष्ट स्पिरिट को इसमें और मर्च कर दोगी तो ये पूरा कम्प्लीट हो जाए पर युवान भी कहाँ जाता है कि 90 बीष्ट को मिलाने में इसके हालत खराब हो गई और ये नाइन कोर और चाहिए और ओल्ड जुवान भी बताते कि कोई जल्दी के जुरत अब फिलाल तुम उमेगा स्पिरिट के पावर को यूज कर पाओ चलो तुम्हारा वैसे भी पहले से कोई वेट कर रहा है यूवान जब यहां से बाहर निकलते हैं तो ये जाव टाई, जांग यान और लू यान वगरा को देख अब लू यान इसे बताती है कि बाई लीचे ने फिर से किसी को भेजा थी कि अगर तुम्हें अपना इरादा चेंज करना होता नई तो फिर स्वार्ड बीक बाले भाएंकर बैटल करने वाले हैं पर यू वान भी इन्हें अब पार करन लग और एकदम हीरो की स्टाइल में बोले कि हमारे किसे डिसाइपल्स को भेज दीजिए स्वार्ड पीक में और बाई नीचे से कहने को बोलिए कि मैं भी उन्हें आखरी मौका दे रहू आके माफी मांग लेगो ने तो हाल अच्छा नहीं होगा अब इसके ये बात को सुनकर लू यान वगिर हैरान थे खासकर कि ये बोलती क्या ये बंदा सीरियस है और अगर ये फैल गया तो और भी खतरनाग बात और जाओ टै बोलते हमें तो उसकी बात माननी ही पड़े हाला कि वो हमारा जोनियर ब्रदर है पर साथ में वो चीफ डिसाइपल भी है क्योंकि लू यान को भी यही लगता था कि जलो प्रिंज जिवान सामने वाले को संबाल जा और उनकी आरमी काफी बढ़ी है ये कैसे संबालेंगे इदर सिन्शिप्ट होता है और स्वार्ड बीक को दिखाय जाता है और यहाँ पर कॉंग सेंग जाव जू और बाई लीचे बैठे हुए थे पाकी दो तो चेस केर रहे थे और बाई लीचे इन्हे ध्यान से देख रहा और इसे वो न्यूज मिल चुका जो जाव युवान ने कहलाया था और यह सब ही हस रहे था और बाई लीचे ये प्लैन करता कि स्वार्ड भी किस सब को मोटीवेट करना है तो थोड़ा मेर्ची मसाला डाल करके तब यह डिसाइपल्स को बताएगा ताकि वो जादा ही एरगेंट हो जाए और गुस्ते में फाइट को और यह मन मी मन काफी खोश हो रहता है कि जाव इवान हो जाव यू तुम सच में भी बच्चे हो इतर इव थोड़ा इंपेशेंट होंगे तो बाउंडरी में उने एट्रेक्ट करना जादा आसान हो जाएगा और याव याव भी खुश हो रहे कि मानना पड़े तुम उनके हेड्रेट को ही अपने पावर की रूप में इस्तेमाल करें पर इवान इस वरान ये भी बोल कि बाकी चल रहा है और अब दो हपते बच्चे तो फिलाल अपने स्पिरिट पे फोकस करो नहीं तो मुझे येगे की मदद लेनी पड़े युवान फिर से कहते कि आप टेंशन मत दस दीन पंदरा दिन में मैं अडवांस कॉर्पोरियल स्टेश पे एंटर कर चाओं और याव याव वो जो Z bottle था युवान को दे देती है युवान देखता है इस ये पहले से थोड़ हलका हो चुका था क्योंकि याव याव ने से इसके हिसाब से बना दिया था और याव यो कहती है अगर वहाँ पे फेल हुए हम तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं इदर दूसरी पेले इनको काफी डाट लगाई युवान हॉंग वगएरा हार गये थे उसके पहले चीफ डिसाइपल कॉमपटिशन से पहले वाले पर्पल डिसाइपल कॉमपटिशन में इनके कई सारे डिसाइपल्स को प्रिंस इवान ने अकेले हरा दिया तो इनका एक ही राधा कि इस तो हम सेंट जेनेसिस पीक को अच्छे से हुमिलेट करेंगे और ये जो न्यूस पूरे कांग जवान सेक्ट में फैलने लगए और सभी को यही लग रहा था ये जो नया डिसाइपल है सेंट जेनेसिस पीक ये थोड़ा जादा ही अरोगेंट है और ये न्यूस लीकिंग चान तक भी पहुच जाती है ये भी इसे सुन करके हैरान थी कि ये युवान क्यूं उर्दी तीर लेना चाता है और इसे हमेशा लगता था ये बंदा कुछ न कुछ प्लैन दो किया हो इधर कांग जवान पीक को दिखाय जाता है जहां पर गू होंगी बैठी थी और इससे कई लोग बाते कर रहे थी कि आपका ये फ्रेंड प्रेंस इमाल ये अलगी कैराक्टर है और कुछ लोग तो मजे भी ले रहे थी पर होंगी ज़ादर येक नहीं करता फिर भी इससे भी लगता था यार ये काम थोड़ा कठीन होगा युवान सोच कहा रहा है बागी दर डिसकसन चल रहे थी और वहीं युवान अपने केव ड्वेलिंग में लागादार प्रैक्टिस में लगा हुआ और जबसे इसने ये गोल्डन लिक्विड यूज किया थी इसका जो स्पिरिट वो और भी ज़्यादा कंडेंस होने लगा था समय बीथते जाता है और जैनेसिस रिजर्वाइर खुलने का समय काफी करीब आ चुका था कुछ दिन और बीथते हैं और बेल की अवाज आती है आज ही का दिन था जिस दिन जैनेसिस रिजर्वाइर शेर्यमनी ये स्टार्ट होने वाला था और इस थमें सेंड जैनेसिस पीक को दिखाय जाता जाव याव बागी लो साथ में याव याव भी टुन्टुन के साथ खड़ी थी और जाव याव याव की तरफ देख रहा था कि जूनियर सिष्ट है जूनियर उदर युवान का हैं अभी तक आए नहीं और अगर लेट हुआ तो हम समय पे पहुँच भी नहीं पाएंगे याव याव बताती है कि वो अभी भी कल्टिवेशन में बैठा हुआ इधर बेल बजरत और जाव टाई वगरा टेंशन में थे कि फिर से इनका मजा लिया जाए अगर ज़ादा लेट हो गया तो पर तब ये चानक एक बंदा काफी थे जी से इधर पहुंचता है और जाव टाई के शोल्डर पे अपनी हाथ रख के कहता है सौरी मैं तो लेट हो गया इधर जाव युवान के तरफ याव याव देखती खास करके इसके आई परोट और कहती नॉट बैट तुमने मुझे निराश नहीं की सीधा सीधा इशारा यही थे कि ये लॉंडा अपना एडवान्स कॉर्पोरियल स्टेज में पहुच चुका था इधर फिलार ये सता भी लोग बाकी जो डिसाइपल्स थे उनसे मिल और जैनेसेस रिजर वायर की तरफ बढ़ जाते है बाकी तो छे पिक्स की लोग थे वो तो पहले ही कठा हो चुके थे और स्ट पिक वाले मजे ले रहे तक लगता ये लोग आएंगे नहीं सबसे आगे में टीचर शेन खड़े थे, सामनी में सेक्ट मास्टर की इंगियां इन्हें सभी लोग ग्रीट करते है और सेक्ट मास्टर की इंगियां सभी को रूल्स बताते हैं कि तुम लोगों को तो पहले से बताओ, इस दुरान ही अचानक से बोलते बोलते रुख जाते हैं, और कहते हैं, कि मिथिक यूटोपिया, सिंग्जोव कॉंटेनेंट वाला खुलने वाला है, वहाँ पे अच्छी ब्लेसिंग्स हैं, और कांग्जवान हैं, कि लोग काफी ग् कि जब इस सेकेंड जैनेसिस रून पाये, सौरी सेंट रून, यानि अर्थ रून, तो इसे एक इनफॉर्मिशन मिला था, मिथिक यूटोपिया, यहाँ पे शायब थार्ड सेंट रून हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर जो औराय काफी कंडेन्स है, और डिवाइन वेलिंग क स्ट्रॉंग किया जा सकता है, कुछ ऐसी चीजे मिल सकती है, जिससे आपका जो गोर्य बोडी का वो ज्यादा स्ट्रॉंग हो जाएगा, तो जब आप अलफा लेयर से डिवाइन वेलिंग में जाओग, तो पावर काफी स्ट्रॉंग होगा, और ऐसा कहा भी जाता है, कि एक पर खत्रे भी काफी जाता है, ये सब बाते सेक्ट मास्टर किंग यांग सबी को बताते हैं, और इस समय ते चू किंग भी अपने सर को खुजला रहे थे, जिस पर बाल नहीं थे, क्योंकि वहाँ पर फाइट तो करना ही पड़े, युवान भी इस समय याव-याव की तरप पर फिलाल, अब उस सबी के लिए खुला है, मतलब सबी सेक्ट वाले वहाँ जा सकते हैं, शैद एक डाइमेंशन के तरह हैं, जो हर कई सालों के बाद खुलते रहता है कुझसे, बच्चे तो खुचते हैं, पर टीचर्स वगरा थोड़े सीरियस, क्योंकि जब-जब मिथि के अटोपिया खुलता है, सेंट जैनेसिस बीक के कई लोग मारे जाते हैं, युकि इनका सबसे बड़ा तुस्मन, सेक्रेड पैलेस वाले हैं, और इस सबी के बीच में बाई लीचे, कोल्ड स्माइल के साथ, फिरन सिवान को दुखूर रहा था, और इन सबी के बीच में से दिसाइपल तो शान थे, कोई आर एक दो महिने पे वो आते रहते थे, पर जो नए बच्चे थे, जो ब्लैक दिसाइपल्स जिनको ये मौका एक बार मिलता है सार, ताल में, वो काफी जादे एकसाइटेड है, अब इसके अंदरे कह रहा थी, जो ट्रैगन की से जा सकता है, और उपर में लहरों के कई सारे, एक्वेटिक बीष्ट को देखा जा सकता है, धीर दिरिन का साइज भी काफी बड़ा था, पहले की अपिक्ष्या, और पहले के मुकाबले, यहाँ पर जो ड्रैगन की था, वो जादा कंडेंस थी, और सेक्ट माश्र केंग यां है, वो छोड़ने वाले नहीं, यह उनसीदा के, भागो, और जो भी पकड़ा जाएगा, मुझे ब्लेम मत कर, और इस दुरान यह हस की, याव याव की तरफ देख, और यह सबी लोग इस तमय जेनेसिस रिजर्व वैर में काफी देरी से आके बढ़ जाते हैं, जाउ टाई पीक वाले से इतना जल्दी डर गए, क्योंकि पहले सही, स्वाड पीक वाले कुछ बंदे दयारत, सेंड जैनेसिस पीक को रोकने के लिए, उन्हें भी समझ में नहीं, बाकी डिसाइपल से होते, अलग-अलग पीक, उन्हें समझ में नहीं आना, किंग चान को भी समझ में पहले तो ये काफी टफ एक्टिंग कर रहा था, अभी क्या हो गया, अभी तो भाग रहा है, पर आगे तो इनकी मुलाकात होगी ही, डिपर सेक्शन्स, तब ही ये क्या करें, इधर इसके इस हालत को दिखकर, इसके इस एक्ट को दिखकर, इवेन कॉंग सें, जाउजू और बाई लीचे, हसकी कहते है, यार ये बंद, ये काफी शातिर है, अलकि इनकी बात में एक मचा था, अब इने भागता देख, कॉंग सिंग सभी को बोलते, किस फिला लाम डीपर सेक्शन्स में एंटर करेंगे, और अपना एक बेस इरिया बनालेंगे, वहां से हम एक्वेट बाई लीचे मनी मन कहरें, कि भागो जव यवान भागो, कब तक भागो, इधर यवान को दिखाये जाता है, जो कि समझ गया था, ये बाई लीचे खूर रहें, और ये आगे बढ़ रहें, और मनी मन कहरें, हाँ स्लो स्वाड पीक वाल, थोड़े समय के बाद रोना भी तो पता था, कि ये दोनों करने के अवाल, दो घंटे धूनने के बाद, फाइनली इने एक वैसा लोकेशन मिल जात, एक आइलेंड, और यूवान भी बाकी जो जावड़ाई वगरा थे, इन सबी से बोलते हैं, कि ये हमारा बेस कैम्प, पर बाकी लोग फिर भी पूछते हैं, जावड़ाई वगरा, ये हमारा प्लान के है, क्योंकि हम काफी भी ठंकिया हमारी साथ सो आट सो उससे ज़्यादा नहीं, सामने वाले तस अचार, क्योंकि इने भी ये अस्तंभो लग रहा हैं, ये फाइड कर पाएं, यूवान बस इतना कैत, अगर मुझ पे भरुस, तो स इनसे कहता कि आप बाके डिसाइपल्स को लीड करें, इधर हम अपनी तयारी करें, और वो लोग तब तक एक्वेटिक बीष्ट वगरा को हंट करेंगी, हलक ये थोड़े से डाउट में थे, कि हम कैसे लीड करें, आपके वो तीव, पर यूवान समझात, कि बस विश्वास आप टुन्टुन को साथ में ले जा सकते हैं, अब क्योंकि इनको टुन्टुन का श्रेंथ पता हीं, तो एक्वेटिक बीष्ट से डरने की जुरत थी भी, फिलल ये बाकी लोग बीष्ट हंट करने निकल जाते, और यूवान और यावयो, यहाँ पर बाउंडरी को सेट अ मान सकते हैं, खोदी सोच के देखो, और अगर तुम्हें उनका दिल जीतना है, तो हमारा प्लैन सक्सेस्फुल होना चाहिए, और यहाँ यहाँ बताती है, कि हमें बाउंडरी सेट करने में कम से कम 6 दिन जाएंगे, और एक दूसरा लोकेशन दोने, कि यह हमारा लोकेशन उनको लगेगा, पर हम दूसरे लोकेशन पे बाउंडरी सेट अप करेंगे, रिस्की तो था, पर अगर यह सक्सेस्फुल होगा, तो मज़ा आ जाएगे, इधर जो बाकी पीक्स वाले थे, यह और भी ज़्यादा टीपर सेक्शन में एंटर कर चुके थे, और बीश्ट आज, कि हमें थोड़ा लोकेशन मिल चुका है उन, अब बाईली चेंट से पूसता है, क्या तुमको वो युवान और यावयाव मिले, डिसाइपल पतात, कि बाकी लोग तो दिख रहे थे, पर उन दोनों का पता नहीं, हलाकि वो जो क्रियेचर है, उसको हमने देखा था, और बाईली चेंट भी कुछ टुन-टुन से डरता था, कि जो जाउजो को इंजड कर सकत, इसके सामने, यानि उसके सामने ये तो कुछ नहीं, अब आके डिसाइपल्स पुछते, कि क्या हम उन्हें घेर लें, बाईली चेंट वड़ देर सोचता है, और कहता है फिलाल नही पर ये मन में सोच रहा है, कि वो युवान और यावयाव, वो कहां पर है, कुछ तो गड़बड है, पर हम उन्हें इग्नोर भी नहीं कर सकत, और ये डिसाइड करता है कि हजार डिसाइपल्स ये बेज देगा, और उनको घेर लेगा, हलाकि तुमको एक काम करना पड़ेग जबी भी वो टुंटुन मिली, यानि वो क्रियेचर, तो उससे सावधान रहना, और मोका धूंड की, हम कुछ डिसाइपल्स उनके किड्नैप कर लें, और उनसे यावयाव और युवान का लोकेशन पुछेंगी, इधर हो जे छोटा आइलेंड, जहां पर जाव टाई, जा कि मुझे भी नी बत, लुईयान भी टेंशन में थे कि वो हमारे चीब डिसाइपल, और सारा चीज उन पर डिपेंड करता है, हमारा मोरल वैसे ही डाउन हो जाएगा, जाव टाई कोशिस करता है कि जाव युवान को डिफेंड करे, पर क्या इसे करे, बस ही इतना कहता है कि मेरे साब से समय पर वो आई ही जाएगा, इधर ये बात करी रहे थे, तब ये आसपास कई सारे, वड़ और वाले इन्हें दिखाई देने लग, और जावटाय अंदाजा नगा ले ये हजार के आसपास है, मतलब ये बस ट्रैप करना चाते है, फुल फोर्स के साथ नहीं आ जाते हैं, क्योंकि टुन-टुन का नाम कौन नहीं जानता था याँप, इधर जाव टाई वगरा को दिखाए जाता है, जोकि मन में सुझ रहा था, कि जूनिये ब्रदर जाव ये बान, क्या आपके पास तचमे क्लैन है, तो स्टोरी को यहीं समाप करते हैं, और मिलते हैं फिर एक नए वडियो के साथ